एक मिलिनियर जिसको बिजनेस में प्रॉल्म आ रही थी उसे लड़की पसंद आई उससे वो शादी करता है तब भी बिजनेस में एक आदमी ने उससे धोका किया उसकी वाइफ कुछ भी खोना नहीं चाहती थी इसलिए वो मिलकर उसका मर्डर कर देते हैं क्या आप इसके बा प्लीज इसे लाइक कर दीजे अभी नागसी देरी के इस में चाहन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यरेक्टर जिसका नामे जॉज ये अपने फ्रेंड के साथ शिकार पर आया हुआ था जॉज का सबना है कि उसे एक पैंथर को मारना है गैलवे एक बहुत ही अमीर बिजनेसमैन होता है ये जब घर पर आया तो हम देख सकते हैं कि उसके साथ इंटिमेट हो जाता है इस सर्वन के साथ एक और आदमी था जो सर्वन को लाइक करता है उसे उस सर्वन का यह सब करना अच्छा नहीं लगता इसके बाद हम जॉज को काम पर देखते हैं वो भी अपनी वर्कर्स की तरह उनके साथ ही काम करता है उसका पार्टनर उसके पास आया पैंक एक नोटिस आई हुई थी उन्होंने लिया हुआ लोन अगर पे नहीं किया तो इस सब को जो सीज कर सकते हैं जॉज कहता है कोई भी प्रॉल्म नहीं मैं जाकर इस क्रेट क्रेश की वज़े से उसने जो स्ट्रॉक एजो कोलेटरल रखे थे वह अब एकस्पार हो चुके है इसी वज़े से उसे किसी और तरीके से लोन पे करना था उसकी अफरिका में गलाइंड है पर यह बेशने से वो मना करता है उसका ड्रीम है कि वहाँ जाकर वो अपनी ड्रीम को इस तरह से वो बेज नहीं सकता नेकसेन में अपने फ्रेंज के साथ एक होस रेज देखने के लिए आया हुआ था उसकी फ्रेंड उसे कहती है अगर तुमने तुमने तुम्हारी एस गर्फरेंड से शादी कर लियो थी तुम्हें पैसों का कोई भी प्रॉ प्रॉलम नहीं है तब उसने होल्स राइड करते हुए सेरेना को देखा सेरेना बहुत जादा ब्यूटिफूल थी उसकी नजर उससे हटी ही नहीं जौश की फ्रेंड ने उसे कहा कि वो किसी को भी घास नहीं डाल दी वो जब छोटी थी तो उसकी फैमिली की फायर में जब वो राइड करते हुए आगे जा रही थी तो वो भी उसके बीचे बीचे आता है थोड़ी देर बाद सेरेना रुक कर उसे पूछ लेती है तुम कर क्या रहे हो जौश कहता है तुमारे पास आकर अपने आपको इंटर्डूस करना चाहता था एक दूसरे का नाम बताते जौश ने का मुझे लगता है कि तुम्हें मेरी वाइफ होना चाहिए सेरेना इस पर हसी और हसी तो फसी डारेक्ली इनकी शादी हो चुकी है वो उसे अपने टाउन में लेकर आता है जौश के मैनेजर ने सेरेना को देखा तो बहुत ही सप्राइस था कि डारेक्ली जौश शादी करकर आया जौश के उपर के लोन को पे करने के लिए सेरेना अपनी सारी प्रॉपरिटी बेच कर उसे सब पैसे दे देती है जौश मानने लग गया है कि सेरेना उसकी बिजनेस की पार्टनर है घर आने अपर जौश जिस सर्वन्ट के साथ इंटीमेट होता है यहने देख रही थी सेरेना को पता जला जौश एक्स्पेंड करना चाहता था पर सेरेना कहती है मेरी तुम्हारी लाइफ में आने से पहले तुमने जो भी किया यह सब कुछ मुझे नहीं जानना अब सब कुछ परफेक्ट है उसे हिल से वो कहा रहने वाले है यह सब दिखाता है सेरेना को यह बहुत ही ब्यूटिफुल लगा वो कहता है मैंने आफरिका में एक लैंड बाई की है वहाँ पर आज तक कोई भी नहीं गया हंडर्स ओप माईल तक जंगल सब ब्यूटिफुल उसे वहा रहना बहुत अच्छा लगेगा सेरेना समझ गई कि उसके लिए बहु को एक सापने डस लिया था सेरेना कहती है कि मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ पर हमारे पास इगल्स होते हैं उसने एक को मार डालते हैं मैनेजर कहता है हमारे पास यहाँ कोई भी इगल नहीं सेरेना ने का तो हम इंपोर्ट कर लेंगे आते ही सारा कॉंट्रोल ले रही थ इसी चीज़ को उसने डिनर के बाद मीटिंग में किये जॉज उसका मैनेजर सेरेना ये सब बात कर रहे थे जॉज सेरेना से पुछता है तुम्हें हमारे काम के बारे में क्या लगता है सेरेना ने का जो काम तुमने 9 मन में किया वो हम 6 मन में भी कर सकते है जॉज मैनेजर को स मैनेजर की तरह ही पावर में है उसकी सब बाते तुम्हें सुननी पड़ेगी मैनेजर को बात खटक जाती है काम पर आने के बाद एक वरकर को वो ट्री के इस तरह से तोड़नी है यह भी बता रही थी यह वक्त हमारा 90 का है तो आदमियों को कोई ओर्डर करें इस तरह तो कहलों कहता है मैंने एक आतमी को मारा था सेरेना थोड़ा भी किसी से भी नी डरती वह बहुत ही जादा कॉन्फिटेंट होती है इसके बाद टाउन में मिटिंग हो रही थी कुछ गवर्मेंट ओफिशेल्स जॉज और इन्वार्मेंट को बचाने वाले लोग चाहते थे ये जंगल की जगा पर एक पार्क बने जिससे इसकी ब्यूटी मेंटेन रहे किये जॉज इसके खिलाफ है क्योंकि उसका वूड काटने का ही बिजनेस है वो गहता है अगर हमने ऐसा किया तो बहुत सारे लोगों का चौब चला जाएगा वो अच्छा पेई करता है सब कोशी से उसे हवा में उठा लिया इन्होंने जो इगल को मंगवा हुआ था ये भी वहाप भूच जाता है सेरेना कहती है इस इगल को सिर्फ में ही कंट्रोल करूंगी सारे आतमियों को पता चलना चाहिए इगल को कंट्रोल करने वाली एक लड़की है उसने उसे ट्रेन किय इगल की उड़ने की फर्स टेस्ट हुई सेरेना ने कहा जैसे ही प्रे मूव होगा इगल उस पर जड़ब मार देता है कोई भी उसे बच नहीं सकता एक साब को इगल ने पगड़ कर मार डाला इनकी सारे वरकर्स सेरेना के लिए जीर अप करने लग गए एक दिन मैनेजर जॉज से बात करता है वो कहता है जो लोग पार्क बनाना चाहते है इस लैंड के लिए वहां बहुत सारे पैसे देने के लिए रेडी है हमारे पास आफरीका जाने के लिए इतने पैसे नहीं तो लेकर हम जा सकते हैं जॉज इसके लिए मना कर देता है उसकी लैंड वो सेल नहीं करना चाहता मैनेजर को सेरेना भी अच्छी नहीं लगती तो जॉज ने उसे समझाया क्यों हमारी पार्टनर है यह तो मैं एक्सेप्ट करना पड़ेगा रही बात पार की तो गवर्मेंट ओफिशेल्स को जाकर ब्राइब देने का काम वो मैनेजर को देता है मैनेजर यही करने के लिए क्या हुआ था तभी एक पुलिस ने उसे रोक लिया वो कहता है मेरे पास तुमारे ले एक डील है इसके बात मैनेजर जॉज के पास पार्क बनाने वाले लोगों को लेकर आया वो उसे लैंड के लिए 400,000 डॉलर्स देने वाले थे जॉज कहता है अगर मैं इसे सेल करूंगा तो 1,000,000 डॉलर्स के लिए उसके लैंड की वैलिएशन इतनी कभी भी नहीं है उसने का तुम लोगों को मेरी जरूत है और मैं सेल नहीं करना चाहता अगर बाय करना है तो इसी प्राइस पर करना पड़ेगा ये मीटिंग वो यही खतम कर देता है जॉज फिर गैलवे के साथ शिकार करने के लिए आया हुआ था जॉज को अपने मैनेजर पर शक जाता है उसने गैलवे से पूछा क्या मैनेजर का कोई और प्लेस है जहाँ पर वो मीटिंग कर सकता है गैलवे को पता था तो जॉज और वो यहाँ जाकर आये जॉज ने देखा कि उसकी लैंड का मैप यहाँ था बहुत सारे लोगों ने मीटिंग की थी इसके बारे में जॉज ने मैनेजर को कनफरेंड किया मैनेजर गहता है अब वो तुमें 450,000 डॉलर्स देना चाहता है जॉज किसी भी हालत में लैंड सेल नहीं करना चाहता गहता है जब तक मैं मानूंगा नहीं तब तक तुम इसे सेल नहीं कर सकते अगर इन्हें ब्राजिल जाना होगा तो और दो साल लगने वाले है और मैनेजर इतना रुक नहीं सकता मैनेजर ने उसे धम की थी अगर तुमने लैंड सेल नहीं की तो जो भी illegal चीज़े तुम करते हो गवर्मेंट ओफिशल्स को ब्राइब करना इस सब चीजे में कोर्ट में बता दूँगा सब कुछ तुमारे हाद से चला जाएगा मैनेजर भी इसमें इन्वॉल था पर उसे कोई भी सजा नहीं होगी क्योंकि उसने पुलीस ओफिशर के साथ मिलकर डील की है जोज इस पर बहुत ही गुसा हो गया पर वो वहाँ से चला जाता है कुछ कर भी नहीं सकता रात में सारी सिचुईशन उसने सेरेना से कही इसके बारे में उसे कोई भी आईडा नहीं था सेरेना भी किसी भी हलत में अपना फ्यूचर सिक्यूर करना चाहती है यह दोनों मिलकर फिर प्लान मनाते है अगली दिन जोज मैनेजर उसके सब कोवरकरस यह मिलकर हंटिंग के लिए गए हुए थे मैनेजर जब शिकार कर रहा था तो जोज ने उस पर गन पॉइंट की जोज को एक मुमेंट में यह सब बहुत गलत लगा वो अपनी गन रख रहा था तब मैनेजर ने अपनी गन उठा ली वो जोज गुमार डालता इस वज़े से जोज ने मैनेजर को मार डाला यह सब एक आदमी ने देख लिया था वो जोज के लिए काम करता है तो कुछ भी बात नहीं बताता पुलिस आने पर उनने एक ही चीस कही कि वो उसकी रेंज में आ गया था और गलती से उसकी डेथ हो गए जिसने सब कुछ देखा था उसका नाम है कैमबल कैमबल भी जोज के फेवर में बात करता है जोज बेचार डिस्टब था सेरेना उसे कहती है उसने तुम्हें बिट्री किया था तुम्हारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं था जिस सर्वन के साथ जोज इंटिमेट होता था वो प्रेंगनट हो चुकी थी तो मने बेबी को लेकर फिर से इस टावन में वो वापस आती है सेरेना नहीं से देखा और वो गुसा हो गए नेक सिन में जोज सेरेना को नहला रहा था उसकी बोड़ी पर एक सकार है जो फायर साया था सेरेना कहती है मैं बहुत छोटी थी मुझे काम करने के लिए सुबा जल्दी उटना पड़ता था जब फायर लगे थी तो उट चुकी थी बहुत ही ज़ादा डर गे तो इसी वज़े से वहाँ से भाग गे वो अपनी फैमिली की चीके सुन रही थी पर कुछ भी कर नहीं पाई बाद में उसे इस चीज का बहुत पच्टा हुआ उसने अपने फैमिली को हेल्प नहीं किया उसने तब से डिसाइड किया है ये जिससे वो प्यार करती है उसके लिए कुछ भी कर सकती है जॉज को बता चला उसकी सर्वन फिर से टाउन में आ चुकी है कैमबल उसके पास आकर कहता है कि उससे तुम्हें जॉब देना चाहिए वो प्रेंगनन्ट हुई इसमें उसका कोई भी फॉल्ड नहीं था जॉज ने जाकर उसे जॉब दे दिया ये बेटा उसका ही है तो उसका नाम बुझता है उसका नेम जेकब ये बाइबल से रखा हुआ था ये जॉज को बहुत अच्छा लगा सेरेना से इस सरवन के बारे में जॉज ने बात की तो उसे भी कोई भी प्रॉल्ण नहीं था इस सरवन को अपनी बेबी के साथ जॉज जब देखता है तो हमेशा इमोचनल हो जाता है थोड़े थोड़े पैसे अपने बेटे के लिए निकाल कर रखता है और सेरेना की डिलेवरी पास आ रही थी बेबी किक भी करने लग गया था जो आज एक्साइडेड हो कर अपने बेबी के लिए क्रीप बनाता है सब कुछ बहुत परफेक्ट था एक दिन काम पर एक्सिरेंटली कैलावे का हाथ टूट गया सेरेना जल्दी से भाग कर उसके हाथ पर सकाव वेगरा बान दिया जिससे वो अपना हैंड लूज ना करे होरस तक राइड करते हुए उसे वो गाड़ी तक लेकर आई राद में सेरेना को पेन होने लग गया था प्रिंगनसी के वक्त होरस राइडिंग नहीं करने चाहिए थी ये दर्द उसका बढ़ने लगता है उसका मीस कैरेज हो गया जॉज को उसे बहुत सारा बलड देना पड़ा उसनों से का अब हमें फिर से बेबी हो नहीं सकता ये दोनों बहुत रोए घराने के बाद जॉज ने जो भी क्रीव विग्रा बनवाई थी इसे रहना देखकर बहुत ही डिस्टब हो जाती है जॉज भी इसे तोड देता है मैनेजर हमेश सब सरवन को पेई करने का काम करता था अब उसकी जगा पर कैमबल ये काम समाल रहा था उसने तीजोरी देखी जुज में जॉज की सब नोटबूक से अगर ये नोटबूक पुलिस को मिल गए तो जॉज जेल में जा सकता है जॉज ने जो किया ये कमबल को सही नहीं लगता तो डारेटली पुलिस के पास चला गया थोड़ी दिन गुजर चुके थे तो जॉज सेरेना को अच्छा फील कराने के लिए एक पार्टी में लेकर आया एक ब्यूटिफुल जा उसे ड्रेस देता है पर सेरेना यहाँ पर बहुत जादा ड्रिंक कर लेती है बेबी के जाने के बाद वो बहुत ही जादा डिस्टरब थी अगली दिन जॉज ने अपना सेफ देखा तो उसके बुक्स मिसिंग थे वो गहता है कैमबल पुलिस के पास चला किया है सेरेना को भी इसके बारे में पता जल किया गैलोवे का हाट तूट सकता था पर सेरेना ने उसे बचाया तो गैलोव हमेशा उसे ओन करता है और वो डेंजरस भी है एक आदमी को मारने के लिए वो आरेटी जेर में जाकर आया था सेरेना फिर उसके पास गई उसे कहा जाओ और कैमबल को मार डालो इसी के पैरलल में जोज इंडारेक्ली अपने बेटे और सर्वन का खैल रखते हुए देख सकते है उसके ओफिस में उसकी फोटो थी कुछ पैसे रखे हुए थे ये सारी जीज़े सेरेना ने देख ली वो बहुत ही जादा जेलस होगी उसने जब सर्वन को देखा तो उसे लग रहा था क्यों सेरेना पर हस रही है इसके बाद गैलोए ने कैमबल को ढूंड कर मार डाला था सेरेना ने फिर उसे और एक काम दिया ये काम था सर्वन और उसके बेटे को मार डालने का राद में वो जोज से गहती है ये मैं जो भी कर रही हूँ ये हमारे ले कर रही हूँ हम खुश रह पाए इसलिए हम ये सब कर रहे हैं राद में गैलोए और सेरेना ये जोज के बेटे को मारने के लिए कए हुए थे सर्वन उसे लेकर भाग जाती है इसे भागने में पुलिस ओफिसर हेल्प कर रहा था इस सर्वन के बेटे को हमेशा एक ओल लेडी समाल दी थी गैलोए और सेरेना उसके बास गये उसने उन्हें कुछ भी नहीं बताया इसलिए गैलोए ने उस ओल लेडी को मार डाला पुलिस ओफिसर को बात पता चले तो अगली दिन वो जॉश के बास आया जॉश को सब कुछ बता देता है जॉश ने का मेरी वाइफ इसमें इन्वाल नहीं तुम उससे बात नहीं कर सकते है उसने सेरेना को कंफरेंड किया वो कहती है मैंने सब कुछ हमारे लिए ही किया तुमने मुझे हर्ट किया है तुमारे ओफिस में मैंने बेबी का फोटो देखा क्या मैं तुमारे लिए इन्व नहीं थी हमारा प्यार उस बच्चे से ज़्यादा इंपोर्टन्ट है जॉज खहता है कि बताओ मैरा बच्चा का है इस सब को रोक दो पर सेरेना मानती नहीं उसने कहा कि वो तुमारे जैसा है दिखता है जब तक वो चाइल जिन्दा है तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते जॉज अपने बच्चे को बचाने के लिए यहाँ से जा रहा था सेरेना उसे रोक लेती है कहती है अगर तुम तुमारे बच्चे से मुझसे ज़्यादा प्यार करते हो तो मुझे यही की यही मार डालो जॉज गुसा होकर उसका गला दबाने लग जाता है उसे मारी डालता पर लास मुमेंट में उसने उसे छोड़ दिया जॉज डारेक्ली पुलीस के पास आया उसने गा यह सारी मेरी बुक्स है इससे तुम हमेशा के लिए मुझे जेल में डाल सकते हो मैं सारे क्राइम के लिए कनफेस भी करूँगा सिर्म मुझे मेरे बेटे का पता दे दो मैं उसे प्रोटिक करना चाहता हो शेरिव भी इसके लिए मान गया सर्वांड और उसका बेटा यह दोनों टाउन में थे ट्रेन लेकर यहाँ से जाने वाले थे पर ट्रेन लेट हो गई इतने टाइम में गैलोवे उसे ढून कर मार सकता है इसलिए जाकर वो जंगल में छूप गई जोज भी स्टेशन पर पहुँज गया जब ट्रेन आई तो जोज और गैलोवे यह दोनों उसे ढून रहे थे वो जल्दी से इस ट्रेन पर चड़ जाती है गैलोवे ने पहले उसे देख लिया वो जाकर उसे मारने वाला था तब ही जोज उसे रोक लेता है इन दोनों में बहुत फाइट हुए जोज ने रिजर लेकर उसका गला काट दिया वो उपने बेटे को बचा लेता है जोज ने सरवन्ट से पूचा कि अब तुम क्या करने वाली हो मूवी के फर्स में हमने देखा था इस सरवन्ट को एक आदमी लाइक करता है तो अब वो उसी के साथ रहने वाली है इस बच्चे से भी वो बहुत प्यार करता है तो ये सब हैपी रहेंगे जोज को अपने वेटे को जाता हुआ देख बहुत बुरा लगा जोज ने पुलिस ओफिसर से डील की थी पर उसके पास गया नहीं उसे अभी अभी पता चला था इस जंगल में एक पैंथर आया हुआ है वो दूर जगा पर एक बेट रग देता है एक हिल की उपर से निशाना लगा रहा था थोड़ी देर में पैंथर वहाँ पर पहुँच गया उसे शूट करता है पर उसे देख नहीं पा रहा था वो पैंथर के पास गया पर पैंथर ने उस पर हमला कर दिया थोड़ी देर में जोज को ढूंटे वे पुलीस आया उन्होंने देखा कि पैंथर और जोज ये दोनों मर चुके है पैंथर ने जोज को मारा और जोज ने पैंथर को दूर से इस सेरेना ने गाड़ी के आवाज सुनी उसे लगा कि जोज वापस आ चुका है पर डारिकली जोज की डेट बोड़ी आई वो बहुत ही जादा शौक में चली गए जोज ने उसे जो ट्रेस दिया था ये वो पहन लेती है जोज के शट को समेल करते हुए वो बेट पर सोई उसने सारे घर को आग लगा दिया उसी आग में जल्द कर वो सुसाइट कर लेती है अपने सेलफिश ने इसके लिए इन्होंने कोई भी हत नहीं छोड़ी ये किसी को भी मार सकते थे और फाइनली जो उन्होंने किया था इसकी सजा उन्हें भूगदनी पड़ी सेरेना भी चौस की बिना जहीं नहीं सकती थी तो इसलिए उसे सुसाइट करने पड़ी इसे के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो अचल लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एगनी मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया